वंदे मातरम दोस्तों, तो कैसे हैं आप सब। तो एक बार फिर से मैं हाजिर हूँ आप सभी के लिए एक और यूज़फुल वीडियो लेके। तो दोस्तों, यदि आप kedarnath जाना चाहते थे या फिर चारधाम की यात्रा करना चाहते थे और आप उसी के लिए रोज़ एक नई अपडेट का इंतज़ार करते हैं, तो बिल्कुल हाँ जी, मैं हाजिर हूँ आप सभी के लिए एक और खुशखबरी लेके। जी हाँ, आज एक मैं गुड न्यूज़ लेके आई हूँ आप सभी के लिए। इसमें मैं बताऊँगी कि कैसे यात्रा शुरू हो सकती है और कैसे आप चारधाम की यात्रा या फिर kedarnath की यात्रा कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ते हैं। इससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर दें ऐसी ही सत्य और स्पष्ट अपडेट के लिए। तो दोस्तों, ये जो खुशखबरी आई है आप सभी लोगों के लिए सीधे बद्रीनाथ धाम से आई है। बद्रीनाथ धाम के विधायक श्री महेंद्र भट्ट ने कहा है कि वो 19 अगस्त से चारधाम यात्रा को शुरू करने के पक्ष में हैं। उन्होंने हिंट दिए हैं कि हो सकता है सरकार की तरफ से ऐसे कोई रिजल्ट आ जाए कि 19 अगस्त से चारधाम यात्रा शुरू हो सके। और उसी के साथ दोस्तों, कोविड की गाइडलाइंस को फॉलो अप करते हुए एक हफ्ते के अंदर समीक्षा करके सभी लोगों के लिए यानी कि पूरे भारत के लिए चारधाम यात्रा को स्टार्ट कर दिया जाएगा। मैं आप सभी को बताना चाहूँगी दोस्तों कि चारधाम की यात्रा के लिए अब सिर्फ 2 माह रह गए हैं। दिवाली के बाद शीत ऋतु स्टार्ट हो जाती है और चारधाम यात्रा के कपाट बंद हो जाते हैं। तो जैसा कि महेंद्र भट्ट जी ने कहा कि वहाँ के व्यापारियों की जो आर्थिकी है वो चारधाम यात्रा के मार्ग पर आने वाले यात्रियों से ही टिकी हुई है। तो उन्होंने उनके हवाले से कहा कि जल्द ही हम चारधाम यात्रा को शुरू करेंगे ताकि उनकी जो वहाँ के व्यवसायी हैं उनकी दिक्कतें दूर हो सके और दोस्तों इससे हम सभी श्रद्धालु जा पाएंगे चारधाम यात्रा को। दोस्तों, आप सभी जानते हैं कि नवंबर में कपाट बंद हो जाते हैं चारधाम यात्रा के, तो अब बस सिर्फ 2 माह रह गए हैं चारधाम यात्रा के लिए। तो महेंद्र भट्ट जी ने ये कहा कि अब 19 अगस्त से 100% चांसेस है कि हम चारधाम यात्रा को शुरू कर दें। और दोस्तों, उन्होंने ये भी कहा कि हम अभी कोर्ट के 18 तारीख को आने वाले डिसीज़न का वेट कर रहे हैं। जैसे कि आप सभी को पता है 18 अगस्त को कोर्ट का डिसीज़न आने वाला है और हो सकता है दोस्तों कि वो हम सभी के पक्ष में आए, ये हमारे लिए गुड न्यूज़ हो सकती है। और दोस्तों, यदि चारधाम यात्रा स्टार्ट होती है 18 अगस्त के बाद तो उसकी इन्फॉर्मेशन भी आपको आपके चैनल यात्रा पथ पे मिल जाएगी। तो मैं आप सभी से पूछना चाहूँगी कि आप सभी लोगों को ये खुशखबरी कैसी लगी, आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और यदि आपको ये गुड न्यूज़ अच्छी लगी हो तो हर हर महादेव जय श्री केदार कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें दोस्तों। इससे मुझे प्रोत्साहन मिलता है और मैं आपके लिए अपडेट्स के भरे हुए वीडियो लाने के लिए प्रेरित होती हूँ। तो अपना कीमती समय देने के लिए दोस्तों धन्यवाद आप सभी का। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और यदि आप पहले से हैं तो सहयोग प्रदान करें। धन्यवाद।